Hello and खमागनी to all welcome and welcome back to another video. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बढ़िया ही होंगे। सो, मैं भी बहुत बढ़िया हूं और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं अपनी शादी का दिखावे का वीडियो। आप बोलेंगे दिखावा क्या होता है, तो मैं आपको सीधे सीधे शब्दों में बता देती हूँ। जब राजपूती कम्युनिटी में एक रिचुअल होता है, जब लड़की की शादी होती है तो उसको जो गिफ्ट दिए जाते हैं, जो कपड़े और जो भी उसकी नीड के जो सामान होते हैं वो जो भी दिया जाता है उसको एक फैमिली फंक्शन के अकॉर्डिंग उसको दिखाया जाता है। एंड उसके अंदर क्या क्या होता है और कैसे कैसे दिया जाता है ये सब अपने अपने फैमिली बैकग्राउंड पे डिपेंड करता है। ज़रूरी नहीं बहुत ही ज़्यादा दिया जाए, बहुत कम दिया जाए, जिसकी फैमिली बैकग्राउंड जैसा है लोग वैसा ही करते हैं। और ये परंपरा अभी की नहीं है, ये बहुत सालों से चली आई परंपरा है। तो इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि अपनी शादी के टाइम मेरे को क्या क्या मिला था अपनी फैमिली से एज अ गिफ्ट। एंड इसमें मेरे ड्रेसेस हैं एंड मेरे जो नीड के जो सामान हैं वो हैं। और इस वीडियो में आपको बता देती हूँ इसकी जो सारी पैकिंग है ये घर पे ही हुई है। और मेरे को एक कमेंट आया था, ये वीडियो मैंने पहले भी पोस्ट किया था, उसमें बाईसा ने बोला कि मुझे इसकी लिस्ट चाहिए क्योंकि मेरी भी शादी होने वाली है और मुझे इसकी डिटेल्स चाहिए कि आपके ड्रेसेस के अलावा लड़की को क्या क्या जो होता है शादी में दिया जाता है। सो उनके लिए ये हेल्पफुल रहे, इसलिए मैंने इस वीडियो को दोबारा क्रिएट किया है। आपको नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि ये मैंने अपनी चैनल पे पहले पोस्ट किया है। सो स्टार्ट करते हैं आज का हम वीडियो। सो सबसे पहले मैं आपको जो बताने वाली हूँ वो है मेरे हस्बैंड को जो मेरे फैमिली से दिया गया था, सोने चांदी के नारियल हैं, सोने का कड़ा है, एज वेल एज और ऐसे कुछ गिफ्ट्स हैं जो मेरे इन लॉज को भी मिले थे, जिसके अंदर लेडीज़ के लिए एंड जेंट्स के लिए कुछ गिफ्ट्स थे। ये कंपलसरी नहीं है कि सब ऐसा ही करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि कोई ज़्यादा देता है, कोई कम देता है। सो ये अपनी फैमिली बैकग्राउंड पर मैंने पहले ही बताया था कि ये फैमिली बैकग्राउंड पर डिपेंड करता है कि आपका फैमिली स्टेटस कैसा है, उसके अकॉर्डिंग आप गिफ्ट्स डिसाइड कर सकते हैं। सो इसमें गले के सेट है, रिंग्स है, ईयरिंग है जेंट्स के लिए। सो ये तो हो गया मोटा मोटा मैंने आपको बता दिया कि ये लेडीज़ एंड जेंट्स के लिए एंड मेरे हस्बैंड के लिए जो गिफ्ट्स मेरी फैमिली की तरफ से आए थे वो हैं। अब मैं आपको स्टार्ट से अपना वीडियो बताती हूँ जिसके अंदर मैं बताऊंगी अपनी ट्रॉली बैग से स्टार्ट करूँगी। एंड मैं आपको दोबारा बता देती हूँ कि इस वीडियो में जो भी पैकिंग है, सूटकेस को लेके, ट्रे को लेके, ड्रेसेस को लेके, सारी पैकिंग मैंने खुद से ही की है, घर पे ही की है, किसी से करवाई नहीं गई है। सो ये है मेरा ट्रॉली बैग। अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा ब्राइडल सूटकेस का, अगर नहीं देखा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी, तो आपको हेल्प हो जाएगी कि ब्राइडल के सूटकेस में क्या क्या एसेंशियल जो सामान होना ही चाहिए ससुराल जाते टाइम। सो आप वो भी देख के आइडिया लगा सकते हैं कि आपको क्या नीड होने वाली है अपने ससुराल में as a two and three days newly married बीननी को। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। एंड नेक्स्ट है सूटकेस के बाद में है मेरी गोल्ड की ज्वेलरी।
और इसके अंदर सारा कुछ है, गोल्ड के इयररिंग्स, सीस फुल बंगड़ी, पूंछी। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि मेरी जो गोल्ड एंड सिल्वर दोनों दोनों ज्वेलरी मिली थी मुझे अपने फैमिली से। सो, मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि हमें ये कमेंट्स it means कि कॉम्प्लीमेंट्स थे कि हमें भी आपकी ज्वेलरी के डिज़ाइंस वगैरह चाहिए। सो, मैं जल्दी ही रेडी करूँगी इस पर भी एक वीडियो। एंड ये है मेरी सिल्वर ज्वेलरी और बहुत ही बहुत ही यूनिक और डिफरेंट डिज़ाइन है मेरी इस ज्वेलरी का। और इसके लिए भी बहुत सारे मेरे पास मैसेजेस आए थे एज इंस्टाग्राम पर। अगर आपने वहाँ फॉलो नहीं किया तो आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। एंड आपको भी नीड है इस वीडियो को देख के कुछ भी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड मेरी ये गोल्ड एंड सिल्वर ज्वेलरी पर अभी तक मैंने वीडियो क्रिएट नहीं किया है। मैं जल्दी ही ट्राई करूँगी इनके ऊपर भी वीडियो बनाना। तो ये है मेरी गोल्ड एंड सिल्वर की ज्वेलरी। ज़रूरी नहीं है कि दोनों ही दी जा, जाती हैं। कोई गोल्ड की भी देता है कोई सिल्वर की भी दे सकते जैसा आपका फैमिली बैकग्राउंड है आप उसके अकॉर्डिंग अपनी ज्वेलरी डिसाइड कर सकते हैं। देन आ जाता मेरा सेकंड जो ट्रॉली बैग है वो। सो, मैंने अपने ब्राइडल सूटकेस वाले वीडियो में बताया था कि मेरा फ़र्स्ट ट्रॉली बैग था जो था सफारी का तो ये है वो सफारी का सूटकेस जो मुझे फ़र्स्ट टाइम मुझे ससुराल लेके गई थी वो है ये। एंड then वो स्काई ब्लू है वो मैं सेकंड टाइम लेके गई थी। एज वेल एज इनकी जो पैकिंग है वो भी मैंने ही की है। एंड सूटकेस वगैरह ये सब आप पे डिपेंड करते हैं आप किस तरह के सूटकेस लेना चाहते हैं। बड़ा छोटा साइज़ अकॉर्डिंग आपकी नीड के हैं। एंड नेक्स्ट इज़ हाँ ये तो मैंने आपको बता ही दिया था कि ये है सोने चांदी के नारियल वॉच एंड सोने का कड़ा, ये मेरे हस्बैंड को मेरी फैमिली से मिला था। एंड चांदी का सिक्का भी है इसके अंदर। और ये सब आप जैसा देना चाहते हैं अपनी बेटी को मतलब अपने जवाई बोलते हैं हमारे यहाँ दामाद को तो अपने जवाई को क्या देना चाहते हैं एंड उसकी ससुराल वाले जो हैं इन लॉ फैमिली उनको क्या देना चाहते हैं, ये सब आप पे डिपेंड करता है। कोई भी फोर्सफुली ऐसा नहीं होता है कि आपको ये देना ही देना है। और मैंने इस वीडियो के अंदर आ, मेरे ससुराल फैमिली में जो कपड़े वगैरह दिए गए हैं वो वीडियो क्रिएट नहीं किया है। सो अब है ये मेरी आ, सिल्वर की कटोरी ट्रे एंड चम्मच का जो सेट है वो। एंड अब जो मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये हर राजपूत वेडिंग के अंदर लड़की को दिया ही जाता है। इसको इस ट्रे को बोलते हैं चौपड़ पासा। एंड इसमें सिंदूरदानी भी है, इसके अंदर ब्रश है, इसमें कंघी है, इसमें पंखी है। तो ये एक ट्रे आपको पक्का ही रखनी होती है और इसके अंदर जो भी घुंघरू लगे हैं वो चांदी के घुंघरू लगे हैं। इस पर मैं डिटेल वीडियो भी बना दूँगी, अगर आपको ज़रूरत होगी तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करना। देन है मेरी जूती। इस जूती में भी जैसे मेरे चौपड़ पासे में चांदी के घुंघरू लगे हैं, वैसे ही मेरी इस जूती में भी आप देखेंगे घुंघरू लगे हुए आगे की तरफ।
और ऐसे ही साइड में जो चकलोटा बेलन है, इसके भी घुंघरू लगे हुए हैं। ये पहले के टाइम में ऐसे दिए जाते थे और आजकल ऐसा बहुत कम करते हैं, बट मेरी फैमिली ने ये किया था तो इनमें सिल्वर के जो हैं घुंघरू लगे हुए हैं। देन है मेरी फुटवेयर की ट्रे एंड जो पास में है वो है मेरे डोर हैंगिंग, जो वॉल हैंगिंग होते हैं तोरण वो है, और उसी के साथ है थालपोस एंड उसके जस्ट फुटवेयर की ट्रे के जस्ट पास में नीचे की तरफ अभी जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है मेरे हैंड बैग कलेक्शन। इसकी भी मैंने एक ट्रे बनाई थी, तो आप जैसा भी आपका सामान जिसे आप सेलेक्ट करते हैं उसको देख लीजिए, उनकी साइज़ के अकॉर्डिंग ट्रे में आता है, टोकरी में आता है, उसके अकॉर्डिंग उसकी पैकिंग होनी चाहिए। तो मैंने इसके अंदर चार बैग यूज़ किए थे। दो तो मेरे मतलब ऐसे एज अ ब्राइडल मैंने यूज़ किए थे, एक तो क्लच है एंड then ये मैरून कलर का, और मैरून कलर का जो है ये मेरा ब्राइडल पर्स था। सो इस पर भी मैंने वीडियो क्रिएट किया है, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा। देन अब हम बात करते हैं ये बेलीज़ की, ये भी आ, मेरी एक फुटवेयर ट्रे में ही ऐड है। आ, उसके बाद है साइड के अंदर बैंगल्स, ये है बैंगल्स के जस्ट पास में चमक आरती की थाली, ये भी हमने घर पे ही डेकोरेट की थी। उस टाइम कोरोना था तो हम मार्केट से कुछ ऐसा ला नहीं सकते थे, इसलिए हमने इसको घर पे ही तुरियाँ वगैरह गोटे वगैरह लगा के डेकोरेट किया। देन ये है मेरे वेलवेट की शॉल है, उसके ऊपर मोटी मोटी लेस, ये भी घर पे लगाई गई और इसको भी घर पे पैक किया गया। देन उसके जस्ट पास में है मेरा मेकअप का सारा, और मैंने बिल्कुल ज़्यादा मेकअप नहीं लिया है, बहुत ही नीड का जो होता है वो वाला सामान ही इसके अंदर ऐड किया। और ये ट्रे भी हमने घर पे ही पैक की थी। हाँ, ट्रे हमने मार्केट से ख़रीद ली थी पहले से ही, बट इसकी सारी पैकिंग जो की है वो सारी हमने घर पे ही की है। और इस ट्रे के अंदर क्या-क्या सामान चाहिए और कैसे ट्रे पैक करनी है, अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी लगता है कि आपको इसकी नीड है, then please message me and मैं आपको हेल्प ज़रूर करूँगी। देन अब बात करते हैं हम, ये है मेरा चूड़ी चूड़ी बॉक्स, उसके अंदर भी मेरे पास काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलेक्शन था उस टाइम, और ये सारा मैंने उस टाइम कलेक्शन शादी के टाइम ही किया था, एक या दो महीने के अंदर। देन उसके जस्ट ऊपर की तरफ है हैंकी, और हैंकी को मैंने टोकरी में पैक किया था, ऊपर से नेट लगाई थी। एंड जस्ट पास में है मास्क, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किए हैं, अगर लिंक मिला तो मैं ज़रूर डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। उस टाइम कोरोना था तो ये मैंने अपने ड्रेसेस के अकॉर्डिंग सारे कलर के मास्क ऑनलाइन ऑर्डर किए थे। देन हैंकी के जस्ट पास में आपको दिख रहे हैं गोल गोल कलरफुल राउंड राउंड में, और उसके ऊपर ब्लू कलर के स्टोन है, ये है हमारे नाड़े, और ये हमारे शादियों में दिए ही जाते हैं। बहुत ही रिचुअल है हमारे यहाँ, देना कंपलसरी होता है। सो अब हम पूरे वीडियो को अच्छे से मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके अंदर मेरी ड्रेसेस हैं, और ये गद्दी भी हमने घर पे ही बनाई है, और इसके अंदर भी चांदी के घुंघरू लगे हुए हैं। देन इसके पास में है मेरे ब्लैंकेट है, डबल बेड की ब्लैंकेट है एंड then उसके ऊपर है मेरे हस्बैंड को जो कपड़े दिए गए थे वो, देन उसके जस्ट पास में डबल बेड शीट है डबल बेड की और उसमें कुशन्स वगैरह सारा है एंड उसके जस्ट उधर है गलीचा है, गलीचे के पास दरी है और ये मेरे फोर्टी वन सूट हैं जिसके अंदर कॉटन के, प्योर के और मतलब चार मीटर के सारे जो सूट मुझे नीड थी, जो मुझे अच्छे लगे, मैंने वो सारे उसके अंदर इंक्लूड करके मैंने फोर्टी वन कंप्लीट किए थे। और ये जो रेड कलर की जो आपको गद्दी दिख रही है, ये भी बहुत ही सुंदर है दिखने में। और एज वेल एज मैंने इसको मतलब अभी तक इतने केयर करके रखा है क्योंकि इसमें चांदी के जो घुंघरू लगे हुए हैं बहुत ही अच्छे लग रहे थे। और ये है सारा मेरा मतलब ओवरऑल लुक इस दिखावे का। सो, इस वीडियो से अगर आपको लगता है कि आपको कुछ नीड है, जैसे मैं आपको क्वेश्चन का बता दूँ, ये भी मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया तो उस टाइम ये बहुत चल रहा था, अभी मैंने ऑनलाइन देखा बट ये अभी नहीं मिल रहे हैं। पिंक एंड ये क्रीमिश क्रीमिश कलर के कुशन्स थे और ये भी मेरी शादी के टाइम मैंने परचेज़ किए थे ऑनलाइन। और ये सारा कुछ जो डेकोरेशन वगैरह है या जो मेरे गहने की डब्बी है, इसके नीचे जो थाल पोस के अंदर जो रखने वाला जो कपड़ा होता है वो, ये सारा कुछ मैंने ही डेकोरेट किया है घर पे ही। कुछ भी मैंने मार्केट से नहीं करवाया है। इनकी जो ट्रे वगैरह है ये सारी मैंने खुद ही घर पे ही पैक की है। सो आपको लगता है कि आपको ट्रे के अंदर क्या क्या रखना चाहिए, आपको टोकरी के अंदर क्या रखनी चाहिए, कितनी ट्रे होनी चाहिए, कितनी टोकरी होनी चाहिए, मतलब इस वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको इस वीडियो के अंदर इस चीज़ की कमी लग रही है या इस चीज़ को कैसे किया है या मेरी ज्वेलरी को देखना, मतलब जो भी आपको लगता है, देन प्लीज़ मैसेज मी और मैं ट्राई करूँगी जल्दी इस पे वीडियो क्रिएट करूँ जो आप मैसेज। देन नीचे की तरफ मैंने आपको नहीं बताया तो आपको बता देती हूँ, येलो कलर की है जो ये मेरे हल्दी की दरी जो भी मैंने घर पे ही बनाई, साटन के कपड़े के ऊपर फ्लावर चिपका के गोटे के। देन उसके पास में मेरा स्वेटर एंड स्वेटर के जस्ट पास में है मेरे टॉवेल सेट। और और इसके अंदर मेरी हैवी पोशाकें, लाइट वेटेड पोशाकें, प्योर के जोड़े सारी हैं। और यहाँ पे मुझे यहाँ कमेंट्स भी आते हैं, मैं आपको बता देती हूँ कि आपके इंस्टाग्राम आईडी क्या है। सो, मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी इंस्टाग्राम आईडी भी प्रोवाइड करवा रखी है। Then please check my description box box ताकि आपको ईजी मिल ईजी से मिल जाएगा कि uh, मेरी आईडी क्या है इंस्टाग्राम की। और आपको लगता है कि आपको कुछ भी नीड है, आपको कैसे पैकिंग के रिलेटेड कुछ मैसेज मतलब बात करनी है, then please message me, one message me, then मैं आपको बता दूंगी कि आपको कैसे क्या करना है। एंड मेरी जो सिल्वर गोल्ड की ज्वेलरी है उससे भी रिलेटेड आपको चाहिए, देन आप प्लीज़ मैसेज मी एंड मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए ताकि आपको मेरी डेली अपडेट्स मिल जाएं। एंड मेरे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो पोस्ट करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से जल्दी आ जाए। एंड आपको लगे कि आपको मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना है, देन प्लीज़ इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं रिलेटेड टू योर कुछ भी आपको जैसे लगता है कि आपको इस चीज़ की वीडियो की नीड है या आपको इस टाइप का वीडियो चाहिए, आपके लिए कैसा वीडियो मुझे क्रिएट करना चाहिए, then please suggest me. And यहाँ पे बहुत सारे सूट वगैरह हैं, मैंने सारा कलेक्शन बहुत टाइम से स्टार्ट किया, सूटों का बता रही हूँ मैं। और ज्वेलरी वगैरह का मैंने रिसेंटली उसी टाइम ही डिसाइड किया था और मैंने आपको दरी बताई थी, तो मैं आपको दरी को वापस एकदम पास से जूम करके दिखा देती हूँ कि मैंने दरी पे कैसे गुटे गोटा पत्ती के फूल और झुमके भी लटकन भी लगाई थी। और ये है मेरे हल्दी की दरी, पिक्चर्स मेरी इंस्टाग्राम पर हैं, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। देन है ये मेरा स्वेटर, ये स्वेटर भी मैंने शादी से कुछ टाइम पहले ही परचेज़ किया था। एंड uh, मैंने अभी बताया था आपको टॉवेल सेट, तो ये uh, मेरा टॉवेल सेट है, इसके अंदर दो स्मॉल हैं, दो uh, एक मीडियम है, एक लार्ज है, तीन चार टॉवेल हैं। एंड ये है मेरी हैवी पोशाक ब्लू कलर की। एंड हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देती हूँ, आपको पेटीकोट की एक ट्रे ज़रूर बनानी चाहिए और उसके अंदर सारे कलर के लाइट डार्क जैसे आपकी ड्रेसेस है उसके अकॉर्डिंग ये पेटीकोट ऐसे पैक करने हैं। और ये है मेरे सारे सूट जो घर पे भी बनाए हुए हैं, बहुत सारे सूट हैं जो मैंने घर पे खुद से बनाए हैं। ये जो ब्लू कलर का है जिसके ऊपर सिल्वर कलर के स्टार्स वाले फ्लावर लगे हुए हैं और ये सारा कुछ पैकिंग वगैरह है, ये मैंने सारी घर से ही की है, कहीं बाहर से नहीं करवाई है। एंड ये जो आप देख रहे हैं दरी वगैरह, ये सब मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है और इसकी पैकिंग वगैरह सारी घर में ही हुई है। एंड जो भी आपको लगता है कि हाँ ये चीज़ें आपको लग रही हैं कि हाँ इनिशियल है, देन प्लीज़ मैसेज मी, मैं ट्राई करूँगी आपके लिए वीडियो क्रिएट करने का। सो, इस वीडियो में मैंने जो भी था बता दिया है और इस यहाँ पे जो भी सामान वगैरह है इसकी मैं एक लिस्ट भी बना दूँगी, सो आपके लिए इजी हो जाएगा वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से देख के अपने लिए सामान वगैरह सेलेक्ट करना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिएगा। सो, आज के लिए इतना। खमा घनी।